हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं pradhan mantri awas yojana के तहत जो है यहाँ पे आपको क्या बेनिफिट्स वगैरह मिलेंगे, यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी रिक्वायर होती, कौन-कौन से ऐसे बैंक्स हैं जो आपको pradhan mantri awas yojana के तहत जो है होम लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, वो भी काफ़ी कम इंटरेस्ट रेट पर। तो आज हम इसी के बारे में बात करेंगे कौन-कौन से लोग जो है इसका जो है लाभ उठा सकते हैं। तो पूरी इंफॉर्मेशन को जो है डिटेल में कवर करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को जो है पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम देख लेते हैं प्रधानमंत्री pradhan mantri awas yojana ये किस लिए दी जाती है। तो pradhan mantri awas yojana को जो है 2015 में लॉन्च किया गया था। इस स्कीम में जो है आपको जो भी भारत के गरीब लोग हैं उनको शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में किफायती जो है यहाँ पे घर पाने में सहायता करती है। और pradhan mantri awas yojana की जो स्कीम है इसको 2024 तक बढ़ा दिया गया है। इसको टोटल 3 फेजों में जो है कवर किया गया था। पहले फेज में टोटल जो है इंडिया की 100 सिटीज को जो है कवर किया गया था और दूसरे फेज में भी और उसकी दो, 200 सिटीज और जो है यहाँ पे कवर की गई। और जो तीसरा फेज जो कि अभी चल रहा है, जो कि 2024 तक एंड होने की यहाँ पे संभावना है, तो उसमें जो है और बाकी की जो बची हुई सिटीज है इंडिया की उसको जो है कवर किया जाएगा। अब हम इसके कुछ फीचर्स और बेनिफिट्स देख लेते हैं। यहाँ पे pradhan mantri awas yojana scheme के तहत आपको क्या मिलेंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको सब्सिडी जो है यहाँ पे साढ़े छह परसेंट तक की जो है यहाँ पे इंटरेस्ट रेट की सब्सिडी आपको प्रदान की जाएगी। मान लीजिए अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है साढ़े आठ परसेंट चल रहा है तो उस पर साढ़े छह परसेंट की जो है यहाँ पे सब्सिडी आपको दे दी जाएगी। तो उसमें जो बचेगा, जो कि बचेगा आपका दो परसेंट, तो उतना जो है आपको इंटरेस्ट रेट वगैरह देना पड़ेगा पर एनम के हिसाब से। वो भी आप मैक्सिमम 20 साल के लिए यहाँ से लोन ले सकते हो। अभी आप देखोगे ज्यादातर बैंकों के जो रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहे हैं वो चल रहे हैं लगभग साढ़े आठ परसेंट से स्टार्टिंग हो रही है। वहीं अगर आप pradhan mantri awas yojana के तहत लेते हो तो आपको ओनली जो है six point five zero per annum के रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे स्टार्टिंग होगी। इसमें जो भी डिफरेंटली एबल्ड और सीनियर सिटीजन होंगे उनको जो है ग्राउंड फ्लोर अलॉट करने का जो है यहाँ पे नियम है। फिर यहाँ पे जो है इको फ्रेंडली टेक्नोलॉजीज को यहाँ पे यूज किया जाएगा अपने घर को बनवाने के लिए। अब यहाँ पे pradhan mantri awas yojana के जो बेनिफिशरीज हैं वो उनको देख लेते हैं किन किन लोगों को इसका फायदा मिलेगा। तो कोई भी जो मिडिल इनकम ग्रुप के होंगे, जो एम आई जी फर्स्ट के होंगे, उनकी जो एनुअल इनकम है 6 लाख रुपए से 12 लाख यहाँ पे होनी चाहिए। फिर यहाँ पे मिडिल इनकम जो ग्रुप के लोग हैं उनको जो है 12 लाख से 18 लाख होनी चाहिए। फिर लोअर इनकम ग्रुप के जो लोग हैं उनकी जो है यहाँ पे एनुअल इनकम 3 लाख से 6 लाख यहाँ पे होनी चाहिए। और जो ई डब्ल्यू एस वाले हैं, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले, उनकी जो है एनुअल इनकम 3 लाख रुपए से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। तो वो लोग यहाँ पे इस स्कीम के थ्रू यहाँ पे लाभ उठा सकते हैं। और इसमें जो है S C, S T, O B C की जो कैटेगरीज के लोग हैं और जो भी वुमेन हैं जो कि बिलोंग करती हैं ई डब्ल्यू एस और L I G income group की, वो भी यहाँ पे एलिजिबल मानी जाएंगी pradhan mantri awas yojana की स्कीम के तहत। अब हम इनके कुछ की हाईलाइट देख लेते हैं pradhan mantri awas yojana scheme के तहत ई डब्ल्यू एस और एल आई जी वालों का। तो यहाँ पे सबसे पहले eligibility housing loan amount for interest subsidy कितना मिलेगा, तो अप टू 6 लाख मिलेगा ई डब्ल्यू एस के लिए, एल आई जी के लिए भी अप टू 6 लाख मिलेगा। फिर यहाँ पे आपको जो, अ, कितना एरिया मिलेगा, तो यहाँ पे अप टू आप 30 स्क्वायर मीटर का एरिया ले सकते हो ई डब्ल्यू एस के लिए और एल आई जी के लिए 60 स्क्वायर मीटर का ले सकते हो।
अब यहाँ पे स्कीम जो है यहाँ पे 17 जून 2015 से स्टार्ट हुई थी और 31 दिसंबर 2024 तक जो है यहाँ पे जाएगी और एलआईजी भी सेम जो है 2024 तक जाएगी। अब एप्लीकेबिलिटी ऑफ नो पक्का हाउस क्या है, तो not for upgradation और रिनोवेशन के लिए आपको जो है यहाँ पे लोन वगैरह नहीं मिलेगा। वुमेन ओनरशिप और को ओनरशिप यहाँ पे जो है अगर आपकी कोई एग्जिस्टिंग प्रॉपर्टी है तो उस पर जो है नहीं रिक्वायर होती, लेकिन अगर आप कोई न्यू प्रॉपर्टी खरीद रहे हो तो उसमें आपकी वुमेन ओनरशिप या को ओनरशिप उसमें होनी चाहिए। यहाँ पे जो है क्वालिटी पे जो है काफी जो है फोकस किया गया है, तो क्वालिटी ऑफ फ्लैट और हाउस कंस्ट्रक्शन क्या होना चाहिए, तो बीआईएस कोड होना चाहिए, national building code and according to the NDMA guidelines adopted, जो भी इन लोगों ने गाइडलाइंस जो है अपनी बनाई हुई है उसी के हिसाब से आप अपने घर को कंस्ट्रक्शन वगैरह करा सकते हो। फिर यहाँ पे आपको जो है बिल्डिंग डिजाइन भी जो है अप्रूवल जरूरी होगा, ये मैंडेटरी होगा। फिर यहाँ पे बेसिक सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे कि वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, सैनिटाइजेशन, सीवरेज और रोड की भी जो है यहाँ पे मैंडेटरी होगी। मैक्सिमम इंटरेस्ट सब्सिडी अमाउंट आपको कितना मिलेगा, तो अगर आप जो है ईडब्ल्यूएस हो या एलआईजी हो तो मैक्सिमम आपको दो लाख सड़सठ हजार रुपए तक की जो है यहाँ पे सब्सिडी प्रदान की जाएगी। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इनके एमआईजी फर्स्ट और एमआईजी सेकंड वालों के लिए यहाँ पे क्या कितना लोन अमाउंट मिल सकता है। तो eligibility housing loan amount for interest subsidy up to 9 lakh यहाँ पे मिल सकता है एमआईजी फर्स्ट के लिए, और एमआईजी सेकंड के लिए 12 लाख तक का आपको मिल सकता है। मैक्सिमम टेन और 20 साल के लिए ले सकते हो। अब यहाँ आपको कितना एरिया मिल सकता है, तो एमआईजी फर्स्ट के लिए 160 स्क्वायर मीटर और एमआईजी सेकंड के लिए 200 स्क्वायर मीटर। अब मैक्सिमम इंटरेस्ट सब्सिडी अमाउंट कितना मिलेगा, तो 2,35,000 मिलेगा एमआईजी फर्स्ट के लिए और दो एमआई एमआईजी सेकंड के लिए 2,30,000 मिलेगा। और ये भी जो है इसकी भी स्कीम जो है दिसंबर 2024 तक यहाँ पे चल, चलेगी। वुमेन ओनरशिप और को ओनरशिप इसमें जो है कोई कंपलसरी नहीं है, लेकिन अगर आप एलआईजी और ईडब्ल्यूएस में हो तो उसमें वुमेन ओनरशिप जो है या को ओनरशिप कंपलसरी होगी। अब यहाँ पे आपके पास कोई भी पक्का मकान नहीं होना चाहिए तो ही आप जो है इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो। अब यहाँ पे अप्रूवल फॉर बिल्डिंग डिजाइन जो है वो जैसे कि मैं बताया मैंडेटरी है यहाँ पे, और क्वालिटी ऑफ हाउस और फ्लैट कंस्ट्रक्शन ये भी जो है यहाँ पे एनडीएमए की गाइडलाइंस के हिसाब से ही जो है यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वगैरह करा जाएगा। और उसमें वाटर, रोड, सैनिटाइजेशन, सीवरेज और इलेक्ट्रिसिटी की भी जो है यहाँ पे मैंडेटरी होगी। अब यहाँ पे आइडेंटिटी प्रूफ इसमें आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा जिसमें आपको आधार कार्ड नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। अब हम इसमें देख लेते हैं टाइप्स ऑफ प्रधानमंत्री स्कीम। तो दो टाइप्स की यहाँ पे Pradhan Mantri Awas Yojana चलती है। तो पहली चलती है ग्रामीण योजना और दूसरी चलती है अर्बन योजना। तो यहाँ पे ग्रामीण योजना के तहत जो है यहाँ पे आपको जो भी ग्रामीण एरिया में जो गरीब लोग रहते हैं उनके लिए जो है ग्रामीण क्षेत्र में ही जो है पक्के मकान बनाने की सुविधा है, तो उसके लिए आप इस स्कीम के थ्रू ले सकते हो प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। और अगर आप शहर में हो और शहर के जो गरीब लोग हैं उनको अपना कोई पक्का मकान चाहिए तो उसके लिए जो स्कीम है प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, इसके तहत जो है टोटल 4331 टाउन को जो है पूरे ऑल इंडिया में जो है कवर किया गया है अभी तक। जैसे कि मैंने बताया Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत जो है टोटल 3 फेजेस में कवर हुआ था। पहले फेज में जो है 100 सिटीज कवर की गई थी, दूसरे फेज में यहाँ पे 200 सिटीज जो कवर की गई थी जो कि 2019 तक था, और तीसरा फेज जो अभी चल रहा है जो कि बाकी जितनी भी बची सिटी है उनको जो है दिसंबर 2024 तक जो है यहाँ पे पूरा करने का टारगेट रखा गया है। अब यहाँ पे देख लेते हैं इंटरेस्ट सब्सिडी कितना मिलेगा और मैक्सिमम लोन सब्सिडी आपको कितना मिलेगा। तो ईडब्ल्यूएस के लिए साढ़े छह परसेंट पर एनम से रेट ऑफ इंटरेस्ट की सब्सिडी मिलेगी आपको। मैक्सिमम लोन अमाउंट यहाँ पे छह लाख तक का ले सकते हो। एलआईजी के लिए साढ़े छह परसेंट यहाँ पे भी छह लाख तक का ले सकते हो। एमआईजी फर्स्ट के लिए चार परसेंट पर मिलेगा आपको और यहाँ पे मैक्सिमम आप नौ लाख तक का लोन ले सकते हो। और एमआईजी सेकंड में तीन परसेंट तक इंटरेस्ट सब्सिडी मिलेगी आपको और मैक्सिमम लोन यहाँ पे आप जो है बारह लाख तक का ले सकते हो। अंडर Pradhan Mantri Awas Yojana के स्कीम के तहत जो है कौन से ऐसे टॉप बैंक है जो आपको होम लोन प्रोवाइड करेंगे, तो सबसे पहले जो नाम आता है वो आता है बैंक ऑफ बड़ौदा का, जो आपको Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत प्रोवाइड कर रहा है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आता है, एक्सिस बैंक आता है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक आता है, Bandhan bank, bank of India, HDFC bank, IDBI bank, Punjab national bank, Canara bank. तो ये जो है टॉप टेन बैंक है जो आपको Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत जो है आपको होम लोन प्रोवाइड कर रहे हैं, वो भी काफी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे यहाँ पे आपको लोन मिल जाएगा। यहाँ पे काफी अच्छी सब्सिडी वगैरह मिल जाएगी, लेकिन उसके लिए जो है आप एलिजिबल माने जाओ तो यहाँ पे आपको टोटल चार कैटेगरी के लोगों में बांटा गया है, जो कि है L I G, E W S, M I G first और एम आई जी टू। आपकी जितनी भी इनकम है, अगर आपके पास कोई भी जो है पक्का मकान नहीं है तो आप इस स्कीम के तहत जो है काफी जो है गरीब परिवार से आते हो तो आप इस स्कीम का जो है फायदा उठा सकते हो। अपना कोई भी शहरों में अगर आपको पक्का मकान लेना है या ग्रामीण क्षेत्रों में आपको जो है पक्का मकान लेना है, उसके लिए आप इस स्कीम के थ्रू किसी भी बैंक से जो है Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत जो है यहाँ पे होम लोन वगैरह ले सकते हो। अगर आपको Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन की लिस्ट जो है यहाँ पे चेक करनी है, उसके लिए आप कैसे चेक कर सकते हो, तो इसके लिए जो वेबसाइट है इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो इस पे आपको जाना है। उसके बाद जो है यहाँ पे सेलेक्ट बेनिफिशियरी एंड सेलेक्ट जो है आपको सर्च बाय नेम से जो है यहाँ पे जो है सर्च करना है। उसके बाद आपको आधा, अपना आधार नंबर डालना होगा। आधार नंबर अगर आपका डेटाबेस में जो वो प्रेजेंट होगा तो आपका डिटेल जो है बता देगा। फिर आप वहां से जो है डायरेक्ट जो है अप्लाई कर सकते हो होम लोन के लिए अंडर पीएम Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन के तहत। अब अगर आपको प्रधानमंत्री ग्रामीण लिस्ट जो है अपनी चेक करनी है तो उसके लिए आज जो है आपको वेबसाइट जो मिल जाएगी, इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। अगर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर ही नहीं है तो आपको जो है एडवांस सर्च पे जाना है, अपनी डिटेल वगैरह डालनी पड़ेगी, जैसे कि अपना नाम, बीपीएल नंबर, सैंक्शन ऑर्डर। तो अगर डेटाबेस में आपका नाम होगा तो आपको मिल जाएगा, जहां से आप जो है एक्सप्लोर कर सकते हो, जो है होम लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो अंडर Pradhan Mantri Awas Yojana ग्रामीण के तहत। तो I hope video हमारा आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके बताएगा कि अगर आपकी कोई क्वेरी वगैरह है लोन से रिलेटेड तो हमारे किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।